कचा चुठा में आज बात उस खबर से शुरू करेंगे जिसने पुतिन को गाजा में जंग के लिए आखरकार मजबूर कर दिया अगर अगले 24 घंटे में इस्रेली सेना ने गाजा पटी पर भीशन हमला किया तो फिर रूस बहुत बड़ी जंग शुरू कर सकता है इसमें कोई शक नहीं पशमेश्या की मीडिया के मुताबिक वलादी मिर पुतिन ने नेतन याहू को दो टूक कह दिया कि अब रूस गाजा और सिरिया पर और हमले किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं करेगा बंद गरोग गाजा में गदर पुतिन की जंगी धम की गाजा युद्ध में लगभग 15,000 मौते होने के पाद इस्राइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू भयान खून खराबा करने पर उतारू है हालात ये हो गए हैं कि पिछले 12 गंटे के अंदर इस्राइली सेना ने उत्तरी गाजा में कई जगवों पर सीस पायर को दोड़ते हुए हमास के ठिकानों पर निसाइलों और ज्रोन से सीधा हमला किया है लेकिन इस बीच एक खबर रूस से निकल कर आई है जिसने पूरी दुनिया को सन करकर रख दिया है 71 साल के रूसी राश्चुपती व्लादे मेर पुतिन ने साफ चेताबनी दी है अगर गाजा में खूनी गदर नहीं रुका तो फिर गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना पर भयंकर हमले शुरू हो जाएं नेतन याहू को चेताबनी देते हुए पुतिन ने जो कहा है उसने अमेरिका समेथ तमाम पश्चमी देशों को गहरे संकट में डाल दिया है जरा देखी पुतिन ने ऐसा क्या कह दिया है कि अब गाजा युद्व इसराइली सेना के लिए गले की हट्टी बनता जा रहा है गाजा से सीरिया तक रूस का बदला शुरू रूसी राश्पती व्लादमिर पुतिन ने प्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू को सीधी चैताबनी देते हुए कहा है कि अगर गाजा युद्व नहीं रोका तो फिर सीरिया भी इसराइल पर सीधे और बड़े हमले शुरू कर देगा पुतिन ने हमास और इसराइल की बीच संघर्ष विराम पर बोलते हुए साब कहा है कि इसराइल जिस तरह से सीध वायर की आड़ में काजा से लेकर सीरिया तक हमले कर रहा है उसकी वज़ा से अब फिलिस्तीन इसराइली संघर्ष तीव रुवरिधी की ओर बढ़ चुका है पुतिन ने अपनी चेदाबनी में ये खुलासा नहीं किया है कि क्या रूस की सेना सीधे तोर पर इसराइल के खिलाफ जंग में उतरे या फिर रूस एरान और लिबनान के जरिये इसराइल पर बड़ा हमला करवाएगा खबर ये भी है कि सीरिया में मौजूद रूसी सेने अटो पर इसराइल के खिलाफ युद की तैयारी पूरी कर ली गई है हम आपको बता दें कि पुतिन ने इसराइल से साफ कह दिया है कि अब गाजा में मासून फिलिस्तीनियों की मौत का तमाशा रूस नहीं देखेगा दावा किया जा रहा है कि मौसकों ने इरान, सीरिया और लिबनान को बड़ी जंग के लिए तैयार रहने को कह दिया है ए सलुम कर रहा है कि अ लिए माता हुग है कि अबड़ा बर्ल ये भी जान लीजिये कि जब से हमास और इसराइल के बीच सीज फायर हुआ है तब से उत्तरी गाजा दक्षणी गाजा और वेस्ट बेंक में ऐसा क्या हुआ है कि फिलिस्तीनियों और हमास के लड़ाकों को बचाने के लिए पुतिन को सीधे जंग के मैदान में उतरना पड़ा है मिडल इस्ट और रूसी मीडिया के दावों की मताबिक इसराइल में पिछले 36 घंटे में हमास के एक बहुत बड़े कमांडर को सीज फायर के दोरान ही जबरदस्त हमले में मार डाला है अब सवाल उड़ता है कि जब सीज फायर है तो फिर इसराइल डंके की छोट पर हमास के टॉप कमांडर या कहें लीडर्शिप से जुड़े नेताओं को क्यों मार रहा है डिफेंस एक्सपर्ट्स के मताबिक इसराइली सेना के ख़वे एजनसी मौसाद और शिन बित के पास हमास के सभी टॉप कमांडर्स की पूरी लिस्ट है जो हमास के हमलों को कंट्रूल करते हैं यही वज़ा है कि जैसे ही सीज फायर हुआ हमास के टॉप कमांडर आगे के हमलों को लेकर मूव्मिन्ट करने लगे जिसकी भनक मुसाद और शिन बेत को लग गए और फिर इसराइल के आईडियफ ने ख़विया सूचना के आधार पर इने मार डाला यही नुकसान हमास पर बेहत भारी पड़ रहा है जिसके खिलाब अब फोते ने इसराइल को धंकी दी कि अगर सीज फायर के दौरान गाजा या फिर सीरिया पर हमले तेज किये तो फिर ये युद्ध पूरी तरह से बेकाबू हो जाएगा और रूस चुप रहकर तमाशा बिलकुल भी नहीं गेखेगा अब आप ये भी जान लीजिए कि सीज फायर के दौरान हमास का कौन सा बड़ा टॉप कमांडर मारा गया है हमास के दो टॉप कमांडर्स को इसराइली सेना ने इस तरह से मारा है कि यही नहीं पता चल पाया कि उन्हें सीज फायर के दौरान मारा गया है या फिर पहले मारा गया हमास ने खुद 26 नवंबर को पुष्टी की है कि हमास के उत्तरी ब्रिगेड के दो कमांडर मारे गए हमास के मताबक आईडिय फिर उत्तरी ब्रिगेड के कमांडर Aumad Al-Ghandor को हyuائी हमले में मार डाला है इससे पहले IDF ने हमास के कमांडर एहमद अलगंडौर को मारने की तीन बार कोशिश की थी इसके अलावा हमास के उत्तरी ब्रिगेड में रॉकेट डिवीजिन के कमांडर आइमान सियाम को भी IDF मार्च पी हमास के मिलिटरी विंग के मुताबिक हमास के कुल पांच सबसे टॉप अधिकारी मारे गए हैं दावों के मुताबिक ये सभी टॉप कमांडर युद्ध विराम शुरू होने से मारे गए हैं जबकि कुछ रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सीज फायर के दौरान है इस्राइली सेना की स्पेशल पोर्ट ने हमास के पांच कमांडर्स की टागेट किलिंग की है सीज फायर तोड़ा तो तोड़ देंगे इस्राइल हमास के सतर से ज्यादा कमांडर्स मारे जा चुके हैं जिन में से पंद्रा बेहत माहर और दिगज कमांडर्स थे लेकिन जिस तरह से सीसफायर के आड़ में इसराइली सेना ने गदर मचाया है उसे लेकर पुतिन बेहद एक्टिव है इरान के राश्ट्रपती रईसी से पुतिन की नजदीकियों ने इसराइल के खिलाब नई मुसीबत खड़ी कर दी है तो वहीं सीरिया की प्रमुक असद से पुतिन की पुरानी और गहरी दोस्ती ने इसराइल को गज़ा से लेकर सीरिया तक मुसीबत में डाल दिया है सीरियाई रज्य समाचार एजेंसी के दावों के मुताबिक पिछले 18 घंटे में दक्षन पश्च्रम सीरिया में इसराइली हवाई हमलों में सीरिया के सेन्य ठिकानों को भारे नुकसान हुआ दावों के बुदाबिक सीरिया में हुई इसराइली हमले में उसके 8 सेन्य ठिक बारे गए हैं जबकि 7 घायल हुए हैं सीरिया में इसराइल का हवाई हमला सीरिया के दक्षन पश्च्रमी शेहर दारा के पास सेन्य ठिकानों पर हुआ है जसे लेकर पुटेन पुरी तरहा से बौखला गए है इसलिए उन्हों इसराइल को सीधी धंकिदी कि अगर गाजा और सीरिया में इसराइली हमले इसी तरहा से दोबारा हुए तो जग बहुत भयानक हो जाएगी अगर क्या है पौज़े जखीम शमगिनीम इधर हमास के दौरा बंधकों के रिहाई के दौरां एक बड़ी हैरां करने वाली ख़बर सामने आ रही है रूस को अपना सबसे वफादार दोस्त मानने वाले हमास ने रूसी बंधकों को लेकर ऐसा ऐलान कर दिया है जिसने पुतन के कद को दुनिया भर में काफी उचा कर दिया है हमास के वरिष्ट अधिकारी ने दावे के साथ ऐलान किया है कि हम रूस और राष्ट पति पुतन का बहुत सम्मान करते हैं इसलिए गाजा में बंधक रूसी नागरिकों को हमास बिना शर्ट रिहा करने जा रहा है हमास के टॉप लीजर ने पुतन को सम्मान देते हुए बयान दिया है कि रूसी बंधकों को रिहा करके हमास पुतन को सच्चे दोस्त होने का सम्मान दे रहा है इधर कतर, मिसर और अमेरिका ने मिलकर इसराइल और हमास के बीच सीज़ फायर तो करा दिया लेकिन दिक्कत ये है कि नेतन याहू और इसराइल के कमांडरों ने साप कह दिया है कि सीज़ फायर ना तो इसराइल के बदले को रोप पाएगा और ना ही इसराइली हमलों को हम हमास का पूरी दुनिया से खात्मा कर देंगे इधर कुछ मिडल इस की मीडिया ने दावा करना शुरू कर दिया है कि गाजा पट्टी में 20,000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं जिनकी संख्या 1967 में इसराइल अरब युद्ध में मारे गए लोगों से कहीं ज्यादा है दावा तो यहां तक किया गया है कि 1,20,000 से ज्यादा इमारतें गाजा में तबाह हुचकी है अब ऐसे हालात में दावे किये जा रहे हैं कि रूस गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली हमलों को काउंटर करने का मन बना चुका है क्योंकि यूक्रین के युद में पुतिन ने अकेले दम पर नेटो और अमेरिका को ठका डाला है और यूक्रین पुतिन से जंग लगबग हार चुका है अब ऐसे हालात में पुतिन का हौसला सात्वे आस्मान पर है इसलिए वो गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना को मट्या मेट करने की तैयारी में जुट चुके हैं